नमस्कार व्यूअर्स, आप सभी का स्वागत है Radio Dwarka में। आज हम आए हुए हैं इंद्रप्रस्था apollo hospital sarita vihar में और मेरे साथ हैं doctor Amita Mahajan. Doctor Amita Mahajan senior consultant हैं पेडियाट्रिक ऑन्कोलॉजी की और हिमेटोलॉजी। मैम बहुत बहुत स्वागत है आपका। मैम अभी childhood cancer डे आ रहा है पंद्रह तारीख को, तो मतलब इसमें क्या रोल, क्या वजह रहती है, इसको अवेयरनेस स्प्रेड करना एक मुख्य उद्देश्य रहता है, किस वजह से इसको सेलिब्रेट?
देखिए, विश्व भर में पंद्रह फरवरी को बाल कैंसर दिवस की तरह मनाया जाता है। इसके दो मेन मकसद हैं। एक कि आम जनता में और इवन मेडिकल कम्युनिटी में ये अवेयरनेस देने के लिए कि बच्चों को भी कैंसर हो सकता है। इसकी वजह कोई लाइफस्टाइल रिलेटेड नहीं है, पर अनेकों कारण से बच्चे भी कैंसर से पीड़ित हो सकते हैं और इसीलिए अगर कोई उनके सिम्टम्स हैं जिनका कोई सही डायग्नोसिस नहीं बन रहा तो कैंसर का विचार हमारे मन में आना चाहिए। इसका दूसरा मकसद ये है कि childhood cancer बहुत ही क्योरेबल कैंसर है। ये जो मैसेज है ये सब तक स्प्रेड करना, पॉलिसी मेकर्स तक, पेरेंट्स तक, बच्चों तक, खुद तक और इवन हमारी मेडिकल कम्युनिटी के हमारे कॉलीग्स तक, क्योंकि एक बच्चे के लिए एक तो क्योर रेट बहुत हाई है और जब एक बच्चा कैंसर से ठीक होता है तो लगभग सत्तर या अस्सी वर्ष का जीवन उसके आगे है। तो हम हमें लगता है कि ये बहुत ही एक इसकी कामयाबी जो है एडल्ट कैंसर के भी ऊपर है, क्योंकि हम अनेकों लाइफ ईयर्स सेव कर पा रहे हैं। तो इसी मुद्दे के ऊपर थोड़ा फोकस देने के लिए, उसको हाईलाइट करने के लिए, थोड़ा पॉलिसी मेकर्स के अटेंशन अट्रैक्ट करने के लिए कि जो इनको मेहनत, इसका जो फोकस मिलना चाहिए हमारे बच्चों को, वो मिल सके।
मैम आपने बोला ये क्योरेबल है, अगर मैं क्योरेबल की बात करूं तो क्या मतलब बच्चा बिल्कुल अगर किसी को बीमारी होती है तो बिल्कुल ठीक हो जाता है?
हमारी परिभाषा में क्योर का मकसद है कि बीमारी आजीवन के लिए चली जाती है और जो बच्चा है वो बड़े होके एक नॉर्मल एडल्ट की सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ और सारी खुशियाँ महसूस कर सके। हम बच्चे को क्योर हो गया ऐसा तभी कहते हैं जब इलाज के या डायग्नोसिस की शुरुआत से पाँच वर्ष चले जाएं और उससे हमें निश्चित है कि अब बीमारी का चांस वापस आने का ना के बराबर है। और जो इनको ट्रीटमेंट आज की डेट में दिया जाता है उसमें भी बहुत मेहनत की जाती है कि उससे आने वाले समय पर उन पर कोई दुष्प्रभाव ना दिखे, जैसे हार्ट पे, लंग्स पे और किडनी पे। तो क्योर का माने रियली क्योर कि एक नॉर्मल सफल जीना, उसको मतलब पूरे लाइफ की जो भी सब खुशियाँ होती हैं, एजुकेशन की, एम्प्लॉयमेंट की, मैरिज की, पेरेंटहुड की, वो सब चीज़ें वो देख सके।
मैम कैंसर एक ऐसा शब्द है जब आदमी किसी के लिए भी सुनता है, बड़ों के लिए भी सुनता है तो घबरा जाता है। अब आप पेडियाट्रिक ऑन्कोलॉजी में डील कर रही हैं तो जब ये बात पेरेंट्स को लिए पता चलती होगी तो मैं सोच भी नहीं सकता कि उनका क्या रिएक्शन होता होगा, कैसे डील करते होंगे। बट जब आप बोल रही हैं कि क्योरेबल है, तो क्या मैं ये चीज़ आपसे ये भी जानना चाहूँगा, क्या इसमें कोई स्टेज का भी रोल रहता है? जैसे बड़े एडल्ट कैंसर में स्टेज बहुत मैटर करती है।
देखिए, स्टेज हर किसी के लिए मैटर करती है। जो अर्ली स्टेज में आते हैं डेफिनेटली उनका क्योर रेट हाई है और इलाज भी जो है वो लेस डिफ़िकल्ट होगा, क्योंकि आपका जो बच्चों की डेट में हम लोग बोलते हैं रिस्क स्ट्रैटिफाइड इलाज दिया जाता है कि आपकी बीमारी कितनी हार्ड है और किस हद तक फैली हुई है उसके हिसाब से। तो समय पे डायग्नोसिस होने की कामयाबी भी ज़्यादा है और इलाज भी कम मुश्किल है। इसीलिए ये जो एक जो मैंने बोला अवेयरनेस का जो हमारा फोकस है वो इसीलिए है कि बहुत सारे बच्चे बहुत देर स्टेज में हमारे पे पहुंचते हैं, जब तक जबकि बच्चा या माँ बाप अपने सिम्टम्स को अपने तरीके से जाहिर करने की कोशिश कर रहे हैं। बाल कैंसर का कोई एक सिम्टम नहीं है, लेकिन अगर आपके बच्चे को कोई भी ऐसा सिम्टम है, बुखार बने रहना, कमज़ोरी फील होना, चेहरे का पीलापन, कुछ गांठें या पेट फूला हुआ दिखना, तो ये किसी भी ल... या ब्रूजिंग, नील कोई शरीर पे आना, सर में दर्द होना, उल्टियाँ बार बार आना, टीनेज बच्चों में लेग्स में पेन होना, तो ये कोई भी लक्षण कैंसर का भी लक्षण हो सकता है। तो अगर पंद्रह दिन तक आपके लक्षण में आपको पूरा आराम नहीं मिलता या उसका कोई अन्य डायग्नोसिस नहीं बनता, तो पेरेंट्स और डॉक्टर्स दोनों को कैंसर का ख्याल रखना चाहिए।
क्योंकि आपने बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बोली पंद्रह दिन, मतलब अक्सर ये होता है पेरेंट्स ने गए फिजिशियन के बाद दवाई दिलाई और ठीक हो, सोच लिया कि अब ये ठीक हो जाएगा। अच्छा मैम, एक चीज़ और आपसे समझना चाहूँगा कि जब हम आ, बात करते हैं बच्चों के ट्रीटमेंट की, तो क्योर करने किस तरह के ट्रीटमेंट होते हैं जो इन बच्चों को दिए जाते हैं अलग अलग तरह के कैंसर्स के लिए?
आज की डेट में एज अ कैंसर स्पेशलिस्ट हमारे पास पांच हथियार हैं। सर्जरी, रेडिएशन और कीमोथेरेपी, ये कई वर्षों से हमारे पास से हैं और हम आज भी इन्हें यूज़ कर रहे हैं और आने वाले समय में भी ये हमारा साथ देंगे। लेकिन पिछले दो दशकों में जो नई चीज़ आई है वो एक टारगेटेड थेरेपी है, जिसमें कई बार जो ट्रीटमेंट है वो इवन टैबलेट्स के फॉर्म में है। और एक पांचवा जो हथियार हमारे को अभी रिसेंटली ही मिला है ये इम्यूनोथेरेपी है। एडल्ट्स में कई कैंसर्स में इम्यूनोथेरेपी अनेकों बीमारियों में प्रयोग की जा रही है, पर अब धीरे धीरे इनका अध्ययन बच्चों में भी हो रहा है कि किन बीमारियों में इनका इससे फ़ायदा हो सकता है। और एक फाइनली आपने अभी ही इसी हफ्ते ही देखा होगा कि एक कार टी सेल करके जो एक नया हथियार आया है जो कि अभी तक हमें लगता था कि शायद बहुत सालों तक इंडिया के हमारे बच्चों को नहीं मिल पाएगा, लेकिन अब वो इंडिया में बन रहा है, मेड इन इंडिया है और उतना ही सशक्त और सफल है जितना कि कोई इंटरनेशनल हो। तो उसीलिए हम हमें सबको खुशी है। बहुत कम बच्चों की उसको ज़रूरत पड़ेगी, लेकिन धीरे धीरे हमारे पास जो लड़ने के साधन हैं वो बढ़ते जा रहे हैं और साथ ही अनेकों सोर्सेज से इन फैमिलीज़ को मदद मिल सकती है इस बीमारी से लड़ने के। जब हम किसी परिवार को बताते हैं आपके बच्चे को कैंसर है, तो ये कड़वा सच है कि उनके मन में ठीक होगा या नहीं होगा ये बात बाद में आती है, खर्च कितना होगा ये बात पहले आती है। तो ये बात को समझते हुए सरकार से, पॉलिसी मेकर से, state government, central government, N G Os, सभी जगह से इन बच्चों के लिए अनेकों रास्तों से सहायता उपलब्ध है। तो अपने आप के साधन जितने भी हों उसके बावजूद इससे डरे नहीं। आपके डॉक्टर ज़रूर आपको गाइड करेंगे कि कैसे आपके बच्चे का सफल इलाज हो सकता है आपके साधनों के दायरे के अंदर रहते हुए।
बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर अमिता आपका, आपने समय दिया हमें बात करने के लिए। सो व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ ये जानकारी आपके लिए फ़ायदेमंद होगी। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात जो डॉक्टर ने बोली कि अगर कोई भी चीज़ आपकी पंद्रह दिन तक नहीं ठीक हो रही है, आप इलाज करा रहे हैं, तो उसके बाद उसको सीरियसली लें, उसको लापरवाही ना बरतें, क्योंकि जितनी जल्दी आप किसी भी बड़ी बीमारी का इलाज शुरू करेंगे उतना ही वो आसान होता है। अब आपसे विदा लेते हैं, जुड़े रहें Radio Dwarka.